महाराष्ट्र में 20 नवंबर को होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले पालघर जिले के नालासोपारा में एक बड़ा विवाद खड़ा हो गए। बहुजन विकास अघाड़ी (BVA) ने भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव विनोद तावड़े पर पैसे बांटने का आरोप लगाया। BVA नेता हितेंद्र ठाकुर ने दावा किया कि तावड़े ने मतदाताओं को प्रभावित करने के लिए नालासोपारा में पैसे बांटे और एक होटल में बैठक के दौरान उन्हें पैसे देने की योजना बनाई। ठाकुर ने यह भी कहा कि चुनाव आयोग को जांच करनी चाहिए, क्योंकि सीसीटीवी रिकॉर्डिंग भी बंद कर दी गई थी। भाजपा ने इन आरोपों को खारिज करते हुए कहा कि यह महा विकास अघाड़ी (MVA) का प्रचार हथकंडा है, क्योंकि पार्टी आगामी चुनावों में हार की ओर बढ़ रही है। तावड़े ने मीडिया से कहा कि वह सिर्फ चुनाव प्रक्रिया और वोटिंग मशीनों से संबंधित जानकारी देने के लिए होटल में थे और आरोप बेबुनियाद हैं। महाराष्ट्र के अतिरिक्त मुख्य चुनाव अधिकारी किरण कुलकर्णी ने कहा कि पुलिस और उड़न दस्ते ने मौके पर पहुंचकर जांच की और कुछ वस्तुएं जब्त की। उन्होंने बताया कि एफआईआर दर्ज करने की प्रक्रिया जारी है और आचार संहिता का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। इस विवाद पर अन्य नेताओं जैसे उद्धव ठाकरे और संजय राउत ने भी प्रतिक्रियाएं दी, जहां ठाकरे ने महाराष्ट्र में भ्रष्टाचार के खिलाफ प्रार्थना की और राउत ने भाजपा की रणनीति पर सवाल उठाए। कांग्रेस नेता सुप्रिया श्रीनेत ने भी आरोप लगाया कि तावड़े के पास पाँच करोड़ रुपए नकद मिले थे, जिससे गंभीर सवाल उठते हैं।